बॉड मॉनिंग माइड दियार माइफ्रेंड्स आज मैं फिर आच पहूंग आपको कुछ नया पढ़ाने के लिए राइट बढ़ाने से पहले फिर आपको एक नहीं बात बताना चाहता हूं कि कभी भी आप अपने ममी बापा को नाराज नहीं करना है कभी भी अपने ममी देते हैं आईडिया एड कि अभी तो मैं अकेला हूं तो कोई डन नहीं है तो देखो फ्रेंड्स अब फिर मास्क खटाते ही जोस थोड़ा जरूरा आ गया राइट तो चलो पिलास स्टार्ट करते हैं पहले आपको टॉपिक को बता देते हैं टॉपिक क्या है तो टॉपिक तो टॉपिक है आज हम आपको उदाएंगे सोट फार्म से होगीस के से हुगी हम कईना अपनी इंग्लिप को एक अंग्रेजिओं के माहौल में कैसे डाल सकते हैं और कभी कभी हम हॉलिवीड मूवी देखते हैं वह हमें समझ में नहीं आती है और कभी कभी हम जो इंग्लिस पीपल होते हैं अंग्रेज, वो sort forms use करते हैं, sort forms, यानि एक लंबी सी बात को एक छोटे वे में वो बोलते हैं, उसी को मुलते है, sort forms, right, यानि किसी बड़ी बात को sort forms, क्यानि sort का मतलब यह है, यानि sort कर रास्ता, तो आज मैं आपको सखाऊंगा, क्या अंग्रे pronunciation नहीं जानते हैं, तो आज हमारी जो बात है, वो है, एक तीर से दो निसाने, one strong kiss, two words, यानि आज हम आपको sort form भी सिखाएंगे, plus उनके right pronunciation भी सिखाएंगे, plus उनके example भी विताएंगे, हमको कैसे उस करते हैं, तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं, तो देखो, idea हमारा जो पहला sort forms है, यानि हमारा जो पहला sort forms है, वो है, it is, क्या है, it is, यह हमारी full form है, यानि proper form है, full, it is, इसको sort हो बोलेंगे, it's, क्यों बोलेंगे, it's, जैसे, it's water, it's water, it's money, right, it's water, it's money, it's love, right, तो इसके रश्म, use कर सकते हैं, right, जैसे, it's water, पानी है, it's love, प्यार, it's money, पैसा है, तो हम नहीं बोलेंगे, it is water, क्या होलेंगे, it's water, क्या होलेंगे, it's water, नहीं बोलेंगे, it is money it's money it's money नहीं गोलेंगे it is love it's love क्या उलेंगे it's love so first हमारे clear हुआ it is को क्या गोलेंगे pronounce its second हमारा I am आप fully गोलते हुआ I am a doctor I am an engineer I am an engineer I am taking यानि कि आप I am इसको fully बोलते हैं इसकी I am होती है जो अपने आमें आप यूज करते हैं बट I am का sort form क्या होता है आम, क्या बोलेंगे आम, खाने वाला आम जानते हो तो I am को sort क्या बोलेंगे sort form में, आम इसका right pronunciation क्या बोलेंगे आम आम taking आम taking आम playing आम speaking आम helping आम cooking correct, तो आप sentence बोल सकते हैं I am the sort form क्या होगी आम, आम running आम teaching आम teaching right, so now third is not, third हमारा क्या है sort form is not right उसकी हमारा sort form क्या है isn't, क्या है, isn't जासे is not को हम बोलते हैं, isn't जासे he isn't coming क्या मुलेंगे he isn't coming my father isn't going to office my father isn't going to office यासे बोल सकते हैं my father isn't gone office my father isn't gone office Rahul isn't coming Rahul isn't coming यानि is not की sort form क्या होदी isn't अगर आपको नहीं पता is कहां लगता है rm तो आप मेरा lesson first है उस नहीं वीडियो को देखके सीख सकते है is mr कहां पर लगते हैं आपको पता लग जाएगा ठीक है माइडिया तो आप मेरी is mr यानि क्या है आप सबको सेंटेंस बोल दें आप गाउन मैं जा चुकाँ आप गाउन मैं आ चुकाँ आप कम नहीं बोलेंगे i have done i have done मैं खेल चुकाँ i played i played क्या बोलेंगे i have क्या बोलेंगे i i have gone to office i have gone to office i played cricket i have taken bath ठीक है तो आसे आप i have क्या बोलेंगे i i have क्या बोलेंगे i and इसका right pronunciation बोलेंगो बोलेंगे pronunciation बशेंशन I, ठीक है, नमर 5 Let us यानि कोई काम होने दो, let us इसको गल्ब है, let us तो let us की सर्फ हम क्या है? Let's Let us की सर्फ हम क्या है? Let's Right जैसे चलो चलते हैं Let's go Let's go Right प्रनाउस क्या हम? Let's go चलो खेलते हैं Let's play चलो सुनते हैं Let's listen चलो पढ़ते हैं Let's study चलो पढ़ाते हैं Let's teach तो यह देखो 5 आपके फुल फॉर्म थे जिनको हमने क्या बना है? सॉर्ट फॉर्म जिनके राइट प्रनाउस भी बताएं और उनके एक्जेम्पल भी दिये अब हम नेक्स्ट पोईशन बजाते हैं तो हमारा नम्मो सिक्स मे नॉंट इसकी सॉर्ट फॉर्म क्या है? मेंट मेंट की सॉर्ट फॉर्म क्या है? मेंट जैसे वह सायर नहीं आएगा He meant come वह सायर नहीं आ सका He meant come मेरे फादर सायर जाएगे My father meant go रावल सायर जीतेगा रावल meant win तो आपको याद रुटना है means not full form है इसकाАता फॉर्म क्या है? meant जीसका राइट प्रनांचियेशन क्या है? meant मेरे साथ दिलो meant No.7 never never का मदल रहता है? कभी नहीν क्या होता है? never का मदल रहता है? कभी नहीn Never नहीर का मदलन रहता है? कभी नहीं ये full form है इसका राइट प्रनाउस क्या पढ़ेंगे नेयर जैसे मैं कभी सिग्रेट नहीं पीता मैं कभी जूट नहीं बोलता मैं कभी देर से नहीं जबता तो यानी की निर की साट फरम क्या होदीया है? नेयर नमा इट वसनॉट फुल फरम क्या है? वाजनॉट इसकी साट फरम क्या है? वजनॉट मैं नहीं आ रहा था मैं नहीं बोल रहा था मैं नहीं पढ़ा रहा था मेरे पापा नहीं आ रहे थे तो was not का इसका प्रनांशियेशन क्या होगा wasn't right इसका प्रनांशियेशन क्या है want you want happy तुम् खुश नहीं थे they want coming they want coming वे नहीं आ रहे थे we want telling a lie we want telling lie हम जूर नहीं बोल रहे थे you want speaking Hindi right तो इस तरह से आप want का use कर सकते हैं isko use कर सकते है want यानि की were not की short form क्या होती है want यानिकर were not short form want pronounce भी क्या होगा want would not would not any would not क्या है would not इसको full form रही would not बोलते है और इसका short form क्या है wouldn't wouldn't जैसे वायर नहीं आना चाहिएगा he wouldn't come मैं कॉफी नहीं लेना चाहूँगा, I wouldn't take coffee, मैं नहीं खेलना चाहूँगा, I wouldn't play, तुम नहीं जूद बुलना चाहूँगे, you wouldn't tell a lie, So my dear, यह आपके 5 and 5, तो मैंने आपको इस वीडियो में 10 short forms and right pronunciation, यानि आज मैंने आपको 10 short forms बताई हैं, वो भी example and right pronunciation, अगर आप यह 10 form को यूज करते हैं अपनी English में, तो आपकी English stylus हो जाएगी, और कहिने नहीं आप feel करेगे, कि आप अंगरी जो जैसी English कहिने नहीं बोल रहे हैं, तो आसी बहुत सारी short forms है, जो आने वाली वीडियो में आपको बताते रहूँगा, अगर आप proper सारी short forms, जितनी भी सारी short forms है, contraction है, उन पे अगर आप मैनत करते हैं, तो आपकी बहुत अच्छी लिस हो जाए, यहाद अपना short forms, right, short forms बोलेंगे इनको, या बोलेंगे contraction, क्या बोलेंगे, contraction, क्या बोलेंगे, contraction, short forms, क्या बोलेंगे, pronunciation, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, अगर आपने enjoy किया है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, share कर देना, bye and take care.